जी गुद मॉर्निंग अलफ यू वेलकम अन्द ट्यूटर्स अकाड़मी आप सभी लोग फटाफट से शेर करो इससे अपने सभी गृप्स में ताकि स्टूडेंट्स ओनलाइन आए जल्दी से करिये फटाफट से शेर बोलो बिटा साउंड और वीडियो क्लियर है या नहीं येस अफकॉर्स क्लियर आ रहा है चलो स्टाट करते हैं हम लोग अपना हम लोगों ने कल जो बिटा करा था कल हम लोगों ने बात करी थी किसकी मैट्रिसस की जिसमें हमारा पूरा नहीं हो पाया था वीडियो अचानक से बीच में रुक गया था तो उसी से आगे हम लोग अपना कंटीनियू कर रहे हैं कुछ क्वेस्चन से हैं जो मैं रिवाइस कर रहांगे पहले आपको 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 कंसिप्स क्लियर हो जाएं और उसके बाद आगे बढ़ेंगे से अवरेटिंग इस क्लियर प्रापर्टीज और ट्राइंगल अजीट कुमार करा देंगे आपका अपना स्टेटस करा है मैं आपने पैसे डोनेट किया हो क्या विटा उसको कोई प्रूफ देना पड़ता है कि पैसे डोनेट किया है कि स्क्रीन शॉट वगर डाल दो इसके यह सिंपल बोलिए कि अगर डोनेशन देना है तो इसके जस्टिफिकेशन में कोई नहीं जानी चाहिए कि सीक्रेट चाहिए ने यह थोड़ा सा वही है ना कि आप सब लोग डोनेशन के लिए बोल रहे हो मेरा क्याना सिर्फ इतना है कि अगर कोई बंदा कुछ डोनेट कर ठता है तो उसका डिस्टिफिकेशन देना होता है की कोई टिक डाल दो या कुछ भी कर दो जो होता है जिलसे ना कि ऐसे की आपको शूल पकीया जाए 味方法र नो है क्या कर रहे हैं वह में ही पता है और किसी को हम नई justify कर सकते ना हम करना चाते का già कि डोनेट करना चाहिए सब को करना जाये आप भी करो जितना भी कर सकते हो लेकिन धो टमाशा नहीं बनाना शो ओफ नइकडर या बच्चे कहाँ रहा है मैं बताने से какое suicide आहिसा कुछ नहीं होता यह सिर्फ आपके दिमाग का वहम होता क्योंकि आपकी नजर में रस्पेक बढ़ेगे किसी दूसरे की नजर में रस्पेक घटे गी उससे कुछ कुछ नहीं सिर्फ आप अपने को कैसे जस्टिफाइब कर पा रहे हो और कुछ नहीं है जस्टिफिकेशन देखना है तो बाकि इस बारे में मायंग सर जादा बताएंगे आज हो मैंग सर आप ही बताओ अगर जस्टिफिकेशन देखना है तो हाँ कल की वीडियो में आपको अपना जी एस टी का जो पिछले 6-7 माहिने की इंकम पर 7.5 लाग रुपिया अपना जी एस टी का टेक्स दे चुके हैं वो हम जरूर बता सकते हैं दूसरा चैरेटी कहीं पर भी की जा रही है तो प्लेटफॉर्म पर इसको कभी नहीं बोलेंगे हमारे पीम ने हमसे मदद मांगी है पबली सिटी नहीं और इसके लिए बहुत किलियर कट अपने में समझ लीजिए कि एक भी बंदा एक भी बंदा जो शेरिंग कर रहा है जो भी वहां डॉनेशन दे रहा है वह एक रुपे है कि वह बच्चे या कोई भी अपने लिए नहीं देने को तयार है वह पब्लिक के लिए देने को तयार है दिखाने के लिए कि मैंने इतना दिया जैसे लॉट ऑफ बीपल आर केरिंग डेरिंग टाइप ऐसा चल रहा है कि उन्होंने चेक्स बताएं इतने का चेक गया यह अब जैसे एक बच्चा कानपूर में फसा हुआ है उसका मैसेश था सुभागी ग्लास में सर मुझे कुछ फंड अविलेबल करा दीजिए विया ट्राय लेवल बेस्ट कि उसका ओनलाइन वो पेमेंट हो जाए बट अनफॉर्चुनेटली हम लोग नहीं करा पा रहे है क्यो आपके लिए करिए कि आपको सक्षक्षन आये ऐसे नहीं कि पॉबलिक को साट्सक्षन नाय पबिक को साबस्वेक्षन के लिए तो उसमें पताना जरूरी है आदे का सैलरी दे दिया है परामेलेटरिकल फार्स इज ने दे दिया है सभी ने सभी ने कॉंट्रिब्यूट किया है तो क्या उसमें फीगर बताना जरूरी है मुझे नहीं लगता और हमारी सोच भी यह नहीं कहती एक अरब 30 करोर का देश है, अगर एक अरब 30 करोर भी डोनेट होगा तो सोचिए एक अरब रुपे multiply 121 होता है वो भी आप उस fund में देंगे तो बहुत लोगों के काम आएगा और वो किसी को बताने या दिखाने की आवशक्ता नहीं है ठीक है चलिए class शुरू करते है ऐसा जरूरी नहीं है motivation खुद से आता है और उसमें figure बताने की जरूरत नहीं है सब लोग contribute कर रहे है और अपने अपने level पर सब लोग कर रहे है ठीक है चलिए class शुरू करते है I hope so आपको समझ में आ गई होगी बात जो सर आपसे कहना चाह रहे है कि आप सभी लोग भले एक एक रुप्या करो contribute करो लेकिन उसका unnecessary का शोर पीटना डोल मचाना कुछ नहीं जो बच्चे कह रहे हैं कि आप करते हो तो motivation आता है ठीक है यह चल रही है लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता ठीक है ना एक बच्चा यहाँ पे लिख रहा है शोभित सिंग क्या कि डैश डैश चल रही है तो बच्चे मत कर मत पढ़ मत रहें हाँ पे कौन कह रहा है तेरे से हाँ पे बैठ और पढ़ ठीक है बागी चलिए शुरू करते हैं हम लोग अच्छल में उन्हीं के लिए यह BC रहता है इसने BC लिख था है मैं बोल देती हूँ no doubt उन्हीं के लिए रहता है जो इस पॉइंट पर सोचते ही नहीं है ठीक है चले नेक्स आते है question number हमारा जो कल हम कर रहे थे उसी से हम आगे शुरू करेंगे last हमने जहां पर रोका था बीच में ने टीशू हो गया था तो अचानक से कट लग गया था उसी से आगे मैं continue कर रही हूं 51 का answer दे दो फटाफट से कल मैंने बताया था आपको 51 का answer दे दो फटाफट से शोबित सिंग का नाम कह रहा है कि मैं मज़ा आ गया मेरा नाम बुल गया शोबित सिंग तेरा नाम बूलता हो गया लेकिन किस reference में बोलो और तुने क्या लिखा वो भी देख एक पढ़ने हाले बच्चे को शोबा नहीं देता ठीक है हम बहुत डीसेंट लैंग्वेज में बोलता है लेकिन आप लोगों की लैंग्वेज में बोलना मुझे आता है क्योंकि फीमेल होने के बावजूद में लास्ट 14 यह से इस फील्ड में हो लड़कों की ही बैच पढ़ाया है मैंने आज तक लड़कियों के बैच नहीं पढ़ाया है तो आता मुझे भी है बोलना तेरी लैंग्वेज में ठीक है बताओ 51 का अंसर C absolutely 51 का अंसर क्या है C क्योंकि हमारे पास एक फॉर्मुला होता है जो कि मैंने कल भी बताया था मैं फिर repeat कर रही हूँ कोई भी matrix अगर है A तो इसको हम half of A plus A transpose plus का half of A minus A transpose लिख सकते हैं जहांपर A plus A transpose symmetric सम्मित आविव होता है और A minus A transpose skew symmetric विशम सम्मित आविव होता है तो 51 का अंसर C हो जाएगा और 52 का अंसर D हो जाएगा skew symmetric बढ़ते हैं नेक्स question पर हम लोग आगे जहां हमारा ये break लग गया था यानि हमारी वीडियो कट हो गई थी कल question number हमें दिया था 53 आंसर मैं कल करवा चुकी दिवाला question बोलो पड़ावट से 53 का अंसर फर्मान चौहान ने सबसे पहले आंसर दिया है 53 का A बिलकुल जिसको समझना हो कल की वीडियो में मैंने ये करवा दिया था question नेक्स आते हैं 54 शायर मैंने ये भी करवा दिया था 54 बोलो जरा आंसर 54 का टेल में 54 का अंसर 54 का अंसर फर्मान चौहान नेक़्ा है 54 और B 54 का बिटा B नहीं है चेट करो आजाओ इसने एकी पावर 4 पूछा है तो सबसे पहले आप निकालो A square A square का मतलब I 1 0 I into में I 1 0 I matrices की multiply है first row first column I square minus 1 first row second column तो I और I 2 I हो जाएगा इधर जाएंगे 0 और आगे बढ़ेंगे minus 1 हमें एकी पावर 4 चाहिए यानि minus 1 0 2 I minus 1 में फिर इससे into करो minus 1 0 2 I minus 1 इसे हम करते हैं तो first row first column आएगा 1 first row second column minus 2 I minus 2 I minus 4 I और आगे बढ़ोगे तो 0 and last में जाओगे तो 1 ऐसा option कौन सा दिख रहा है A तो क्या है 54 का answer option A ठीक है चलिए next question पर आते हैं अब हम लोग इसमें आगे question number हमारा next है 55 जो कि कल हमारा mistake हो रहा था मैंने कहा था कि book में mistake दिया है क्या था mistake जो मेरे से लिखने में गलती हुआ था यहाँ पर यह 3B नहीं 2B है क्या है यहाँ पर यह 2B तो करते हैं solve A plus B is equals to I दिया है और 2A minus 2B is equals to I दिया है हमने कहा यहाँ पर 2 की into कर लीजे add कर दीजे तो यहाँ से A is equals to 3 upon 4 I आजाएगा I हमें पता है 1, 0, 0, 0, 1, 0 0, 0, 1 होता है 3 by 4 के into है तो हर जगे आजाएगा 3 by 4 चेक करो ऐसा option कौन सा है कोई भी नहीं है तो answer क्या हो जाएगा इसका none of these क्या है इस question का answer 55 का none of these कुछ बच्चे 55 का answer B दे रहे है I don't know वो कैसे B दे रहे है क्योंकि यहाँ ध्यान से देखो B में क्या आ रहा है minus और identity matrix में minus आने का कोई सवाल ही नहीं उठता लेकिन हाँ RS अकरवाल की जो book है उसमें पीछे B option लिखा है तो हो सकता है यह बच्चे वो है जो result देख करके answer दे रहे है ठीक है तो क्या होगा answer आपका option D next question पर आते है question अंदर हमारे पास है 56 क्या कहता है 56 question के अंदर इसने कहा A दिया B दिया A plus B का whole square A square B square है तो बताओ कौन सी बात सही है यहां दियान से देखो कुछ बच्चे solve करने लगेंगे लेकिन A square A plus B का whole square जो होता है वो A square B square plus का A B plus का B A is equal to होना चाहिए इसके यहां पर दियान से देखें तो A square B square कट गए यानि की A B किसके equal हो जाएगा minus B A और आपको क्या करना है comparison तो A B मैं directly कर रही हूँ first row, first column A minus B आएगा first row, second column तो 1 plus 1 होगा 2 second row, first column 2 A minus का B second row, second column 2 और 1 हो गया 3 किसके is equals to आएगा B A वो भी minus ऐसे circle कर देते हैं ठीक है B A B पहले लो first row, first column तो कितना होगा A plus 2 A फिर होगा first row, second column तो कितना होगा minus A minus 1 minus A minus 1 अच्छा, A plus 2 है अधर A नहीं आएगा ठीक है next पर आते है second row, first column तो B minus 2 आगे बड़े second row, second column तो minus B plus 1 और यहाँ से अगर हम comparison करते हैं किसका बेटा first element A minus B is equals to यहाँ का first element minus A minus 2 तो इधर से 2 A minus B बराबर minus 2 पहली condition आ गई इसी तरह से second को भी compare करो बाहर minus लग रहा है तो 2 बराबर A plus 1 यानि A बराबर आ गया 1K और जैसे ही A 1 आया तो B कितना हो जाएगा 4 यानि answer is option C क्या है 56 का answer option C ठीके संजेज आदव कह रहे है मैम आप सवाल deeply समझाया करो बिल्कुल बेटा आप ये बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपके concepts की classes मिस हो चुकी है तो मैं यहाँ पर पूरे-पूरे concepts जुबारा नहीं बता सकती हूँ समय की पाबंदी है concepts के लिए आप वीडियोस में चले जाओ conceptual यहाँ speed यही रहेगा इसने कहा for what value of k k की value के लिए किस system of equations का non-zero solution होगा आपको दिख रहा है कि यहाँ पर ये right-hand side कैसी आ रही है 0 homogeneous equations है non-zero solution के लिए d 0 होना चाहिए d क्या आएगा पहली equation 3 minus 1 1 दूसरी equation 15 minus 6 5 तीसरी equation k minus 2 2 किसके एक्वलाना चाहिए 0 कर दो solve 3 यहाँ आओगे minus का 12 plus का 10 तो minus का 2 minus minus plus का 1 लाइन गया 15 दुन्नी 30 minus का 5 के plus का 1 लाइन गया ऐसे तो minus का 30 plus का 6 k किसके एक्वलाना चाहिए 0 के तो minus 6 plus 30 minus 5 के minus का 30 plus का 6 k is equals to 0 30 से 30 cancel हो गया कितना बचा के is equals to 6 कौन सा option हो जाएगा option D क्या है पिटाई इस का इसा 57 का option D देखे जरा कितने लोगों ने दिया है exactly नारायन यादव कह रहे है हम आम NDA 2 2019 का result आ गया है क्या NDA 2nd 2019 वो तो बिटा बहुत पहले आ चुका है रिजल्ट आप अभी कहां से उठ रहे हो बहुत पहले रिजल्ट आ चुका है उसका February में आ गया था रिजल्ट चल्ट ये नेक्स आते हैं नेक्स प्रेशन देखो जरा प्रेशन हमारे नेक्स है हमारे पास 58 जिसने कहा फॉर वाट वेल्यू अफ के की कौन सी वैल्यू के लिए इन सिक्स्टम का ट्रिवियल सॉल्यूशन the only solution ट्रिवियल सॉल्यूशन का मतलब है determinant D not equals to 0 right side homogeneous equations वाली है यानि कि 2 minus 1 3 1 minus 2 1 K 1 minus 1 not equals to 0 solve करना आपको आता है 2 line गया तो 2 minus 1 कितना 1 plus का 1 हो जाएगा line गया minus 1 minus K plus का हो जाएगा 3 यानि 1 plus 2 K not equals to 0 आगे बढ़ोगे तो 2 minus 1 1 minus K plus का 3 plus का 6 K not equals to 0 या I can say 5 K is not equals to उटके उदर जा रहा है minus का 4 K is not equals to minus 4 upon 5 option B क्या है इसका answer 58 का option B समझ में आया सभी को बिलकुल next question पर आते है question number 59 for what values of K the system of equations has non-trivial solution कैसा solution non-trivial देखो जरा right hand side 0 है non-trivial solution है तो D is equals to 0 D का मतला पहला 1, 2 दूसरे में K minus 1 solve को रो equals to 0 minus 1 minus 2 K is equals to 0 यानि K is equals to minus का 1 upon 2 that is option D क्या रहा है answer 59 का option D next पर आते है next is question number 60 for what values of K the system of equations has the 0 solution as the only solution right hand side 0 है 0 solution के लिए determinant D not equals to 0 यानि 2 minus 3 K 2 not equals to 0 4 plus का 3 K not equals to 0 यानि K should not be equal to minus का 4 upon 3 which is written in कौन सा किसी वे option में नहीं है या पर तो answer क्या हो जाएगा 60 का कहीं कुछ mistake तो नहीं कहा है 2 2 जा 4 minus minus plus 60 ठीक है तो answer is option D क्या है 60 का answer option D लेकिन जो book मेरे सामने क्योंकि मैं answer sheet कोल रखी है वहाँ पर 60 का answer C दिया है जो की गलत है और यही गलती पाठक विकेश जी बलिया से है उन्होंने करी है सुमित कुमार ने करी है विकास यादव ने करी है जबकि करेक्ट answer क्या है आपके साथ D है क्या है करेक्ट answer D कुमार गौरफ कह रहा है मैं 0 solution में doubt है बेटा ध्यान रखो कभी भी अगर आपके पास homogeneous equations होती है homogeneous इस तरह है कि B1, A1, Z is equals to 0 यानि जिसकी right hand side 0 है तो इसके दो ही cases होते है या तो 0 solution होगा या non 0 solution होगा अगर 0 solution है तो determinant D not equals to 0 non 0 solution है तो D is equals to 0 ये ध्यान रखना बढ़ते है next question पे question हमें next आओ 61 61 के अंदर इसने एक matrix दी पूछता है ये matrix कौन सी है चार definitions दी तो पहले definition पे आओ non singular वयुत क्रमणी है non singular वयुत क्रमणी है यानि determinant D not equals to 0 होना चाहिए item potent यानि खुद की multiply करने पर ये आना चाहिए nil potent खुद में multiply करके null matrix आनी चाहिए orthogonal होता है जिसमें उस matrix के transpose से multiply करोगे तो identity आएगी मैंने चारो definitions लिख दी है तो करते हैं जरा हम solve सबसे पहले इसका determinant निकालो तो जब तुमने इसका determinant निकाला 2 आपने रेखा minus का 9 plus का 8 plus का 2 line गया तो 3 minus 4 minus का 4 line गया तो ये 2 minus 3 बना यानि कि ये कितना आएगा minus 2 plus का 2 और इधर आएगा plus का 4 not equals to 0 इसका मतलब answer क्या हो गया non singular बाकी option पे जाना ही नहीं है क्या है 61 का answer option A non singular is that clear बोलो जरा 61 का answer is कुछ बच्चे मुझे यहाँ पर 61 का answer C B दे रहे है C B कैसे आ रहा है बटा 61 का क्या है answer ए देखो जरा हमने solve किया ना यहाँ पे matrix को non singular determinant दुबारा से कर लो 2 3 3 जा 9 होता है minus plus का 8 minus minus plus 2 तो यह 3 हो गया इधर minus 4 minus 4 तो यह हो गया 2 minus 3 calculation आपके सामने पूरी की पूरी है आपर रख दी गई है okay okay sorry guys यहाँ एक mistake होआ है sorry अंदर minus है तो इधर आएगा यह minus तो यह हमारे पास आएगा 0 कितना आएगा 0 okay तो sorry A नहीं है answer answer A तो cancel हो गया आप बच क्या गया idempotent idempotent का मतलब क्या है खुद से multiply करोगे खुद से चलो करते हैं खुद से multiply हमने कहा जब 2 minus 2 minus 4 minus 1 3 4 1 minus 2 minus 3 की इसी में multiply करी 2 minus 2 minus 4 minus 1 3 4 sorry 1 2 minus 3 करो जड़ा multiply देखो first row first column 2 to 4 plus का 2 2 to 4 होता है इधर plus का 2 इधर आएगा आपका minus का 4 cancel हो जाएगा तो बचा सिर्फ 2 यानि पहला element same आ रहा है 2 तो nil potent answer हो नहीं सकता आगे और देख लेते हैं first row second column तो minus का 4 minus का 6 plus का 4 2 जा 8 तो ये कितना आ जाएगा आपके पास minus का 2 दूसरा भी same आ रहा है yes तो पूरा करने की ज़रत नहीं है answer क्या हो जाएगा option B idem potent क्या होगा पिटा option B idem potent clear है बोलो जल्दी से is that clear 60 अनका भी एक बच्चा कहा रहा है सुमित कुमार मैं 60 again देखो mistake हुआ है उसमें देख लेते हैं 60 को दुबारा से चलो आप लोग 60 दुबारा से कह रहे हो मैं दुबारा से देख लेती हो बताओ पिटा कहाँ पर mistake हुआ है पहला है 2 minus 3 अगला है equation k2 तो 2 2 जा 4 यह होगा minus minus plus 3 k not equals to 0 तो यहाँ पर इसने गाता only solution सिर्फ और सिर्फ एक 0 solution हो determination not equals to 0 उठके उदर गया minus ठीक तो है जल्दी बोलो कहाँ पर mistake है जो बच्चे कह रहेते 60 number दुबारा से देख लिया मैंने अभिनिवराज सुमित कुमार सुमित कुमार दो बार बोल दी आपने लिखा है बताओ कहाँ mistake है tell me where is the mistake बचा I am waiting सुमित कुमार कह रहे 0 solution के not equal to होता है not equal to ही तो लगाया है बचा लेकिन not equal to क्या आ रहा है minus 4 by 3 और यहां क्या दे रहा है plus का 4 by 3 तो option दो match ही नहीं कर रहा है क्या tick करोगे none of these yes or no चलिए next question पर आते है आज़ो बस आपने not equal to देखा calculation नहीं देखी यहां पर फिर से आओ एक matrix दी दुबारा से पूछा कौन सी है definitions पर आओ adam potent का मतलब same आनी चाहिए nil potent का मतलब क्या आनी चाहिए 0 none of these तो है orthogonal का मतलब a, a transpose आई आना चाहिए सबसे पहले हमने कहा जो एक matrix मुझे दी है a, b, b square minus का a square minus a, b इसमें इसी से into कर दो a, b, b square minus a square minus a, b आईएगा करते हैं first row, first column तो a square, b square minus a square, b square 0 first row, second column तो ये a, b, cube minus a, b, cube भी कितना आ रहा है 0 आगे बढ़ोगे तो 0, 0 यानि या answer क्या हो गया nil potent 62 का answer is option C क्या है बेटा 62 का answer option C क्या है बढ़ोगे